6 दिसंबर उन्नीस का दिन जब अयोध्या में बाबरी विध्वंस हुआ, उस समय उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार थी और यकीनन मस्जिद तोड़ने का काम उस समय के यूपी सीएम कल्याण सिंह की शह पर ही हुआ था। मस्जिद के टूटने के तुरंत बाद कल्याण सिंह मुख्यमंत्री पद से अपना इस्तीफा दे देते हैं और कहते हैं, बाबरी का विध्वंस भगवान की मर्जी थी, ये सरकार राम मंदिर के नाम पर बनी थी, ऐसे में सरकार राम मंदिर के नाम पर कुर्बान। राम मंदिर को एक क्या सैकड़ों सता को ठोकर मार सकता हूं। उसके बाद उन्नीस में कल्याण सिंह गठबंधन से पुनः मुख्यमंत्री बनते हैं। इस दौरान एक वाकया ऐसा भी हुआ कि यूपी में एक साथ दो मुख्यमंत्री बन जाते हैं। पूरी कहानी को जानने के लिए पिन कमेंट में दिए लिंक से पूरा वीडियो देखें।